So hey guys welcome back in our new video तो आज का वीडियो थोड़ा इंपोर्टेंड आप सभी के लिए रहने वाले है चाहे इंडिया सरौर के पिल्यर्स हो चाहे बांगलादे सरौर के पिल्यर्स हो क्यूंकि आज की वीडियो के अंदर हम दोस्तों बात करने वाले है फ्री फायर के नेश्ट इंक्वे के बारे में जो कि आपको हमारे इंडिया और बांग्रादेस में देखने को मिलने वाले है सांती दोस्तों बात करने वाले है फ्री के रिवार्ट के बारे में क्यूंकि दो बड़े मेगा इवेंट आने वाले है एक स्कॉर्ड बीड जगा और एक हमारा यहां पर SSN क्रेट क तो इनमें आपको कौन-कौन से फ्री रिवार्ड देखने को मिलने वाले उसके बारे हम बात करेंगे इसके लाओ दोस्तो इलाइट पार डिसकाउंट इवेंट जो है आपे कन्फर्म हो चुका है तो कौन सा इवेंट के अंदर देखने को मिलेगा सांती उसकी जो डेट है वो यहाँ पे क्या रहने वाली है सभी आपको इस वीडियो को पर पता चलेगी तो वीडियो दोस्तो काफी इंपोटेंट है तो उम्मीद करता हूँ कि आप लास्त देखेंगे और हो सके तो एक सेर भी कर देना इसके लाओ दोस्तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और चैनक और सकाइब नहीं किया तो प्लीज आ आपको आवास थोड़ी अलग नजर आरी होगी क्यूँकि थोड़ा भुखार है तो थोड़ा आप लोग जो एड्जेस्ट कर लेना सबसेले दोस्तों बात करते हैं upcoming animations के बारे में तो यहाँ पर दो animation निकल के आये हुए हैं जिसमें से एक जो animation है वो तो आपको इसी update के अंदर देखने को मिल जाएगा और जो दूसरा animation है वो आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है क्योंकि आपको पता है कि होर सा animation भी नहीं है तो वैसी animation का भी कोई scene पता नहीं है तो पहली animation का नाम है दोस्तो cyclone skater जो कि आप स्किन को पर देख रहोंगे तो काफी ओपी इसका यहाँ पर animation है देख सकते हैं आप तो इसके लावा एक और animation है लेकिन पहले आप इसको देख लीजिए तो यह जो animation है दोस्तो अपना squad बेट जी की theme पर है तो यह 1000% confirm है कि आपको इसी update के अंदर देखने को मिल जाएगा और जो possibilities निकलके आ रही है वो fed will के निकलके आ रही है तो जैसी इसका date confirm हो जाएगा आप सभी के साथ share कर दूँगा इसके लाव दोस्तो जो दूसरा animation है वो भी आप screen को पर देख सकते हैं जिसका नाम है dragon rider तो यह dragon band के हाँ पर आ रहा है यह भी काफी जादा खतरनाग है तो आप लोग दोस्तो कमेंड करके बताना कि आपको first आला animation अच्छा लगा या फिर जो दूसरा animation है वो आपको अच्छा लगा तो यह जो animation है इसका confirm नहीं है कि इसी update का अंदर यह लोग दिंगे या फिर नहीं दिंगे क्योंकि अपना जो horse animation है वो भी अभी pending में है बाकि आपको कौन सा अच्छा लगा comment में जरूब बताना और जो पहले वाला है उसका आना बिल्कुल यहाँ पे confirm है आप दोस्तों बात करते हैं upcoming events के बारे में तो आपको Scott Beard जो और जो हाँ पे Season Creed है उसके 2 Mega Events देखने को मिलेंगे तो इसके जो interface का review है वो निकल के आ चुका है सबसे बात करते हैं अपने Scott Beard जी के event के बारे में तो इसक्रीन को पर आप इसका review देखी रहोंगे तो आप कौन सा female bundle है वो आप स्क्रीन को पर देख रहे हैं तो female bundle काफी यह था OP है क्योंकि इसका जो animation है या फिर इसका जो look है वो काफी यह अच्छा है तो यह जो female bundle आपने देखा है यह आपको बिलकुल free में मिल जाएगा इसके लाओ दोस्तो बगल में है Beards Association यानि की new token tower तो आपको token tower भी बहुत ही जल्दे देखने को मिलने वाला है जैसी event स्टार्ट हो जाएगा तो कौन सा bundle आने वाला है वो भी आप स्क्रीन को पर देख रहोंगे तो यह जो bundle है यह आपको token tower में देखने को मिल जाएगा जो की बहुत जल्दे आने वाला है जैसी date confirm हो जाएगी आप सभी के साथ share कर दूँगा इसके लाओ दोस्तो जो Beards Squad का event आने वाला है इसका जो 14 यहाँ पर फरवरी है उस दिन इसका जो peaked है वो रहने वाल है इसके लाओ यहाँ पर jam team का एक option देखने को मिल ला होगा तो यहाँ पर अपने जो mission है उसको complete करने है बागी एक pet loo का option देखने को मिल ला होगा तो pet related event देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आपको craft land के room card है और जो pet वाले room card हो मिल जाएगे इसके लाओ दोस्तों यहाँ पर जो दूसरा यहाँ इवेंट आने वाल है इसके left side हम बहुत सारी चीज़ा देखने को मिल ली है उपर है login reward यानि कि आपको एक login reward मिलने वाल है अब वो क्या है वो तो आपको कुछ दिनों के बाद ही में बता पाऊंगा इसके लाओ नीचे है daily scout तो यह भी एक event रहने वाल है नीचे है the academy तो यह भी एक यहाँ पर event रहने वाल है जो कि way event होगा इसके लाओ एक create wheel यहाँ पर रहने वाल है तो create wheel के अंदर आपको हमारा यह वाला bundle देखने को मिल जाएगा जो कि आप screen को पर देख रहे हैं तो हमारा collaboration का bundle है तो Creed Wheel का मतलब है Faded Wheel यानि कि Faded Wheel के अंदर आपको यह जो bundle हो देखने को मिल जाएगा इसके अलावा सभी की नीचे Favourite Mystery Shop का इकन यहाँ पर बनके आ रहे हैं तो यहाँ पर 1000% confirm है कि आपको March मन्त में जो है Mystery Shop देखने को मिलेगी जो की अपना Free Fire Access Session Creed की थीम पर बेजड रहेगी बांकी जो bundle है वो भी इन लोगों ने आपे बना रहे है लेकिन अभी किलियर नहीं कि कौन सा bundle है लेकिन आ इतना confirm है कि आपको March में जो है Mystery Shop देखने को मिल जाएगी तो बांकी जैसी इसका date confirm हो जाएगा फुल रिब्यू निकल के आ जाएगा सेयर कर दूँगा और आप लोग March के लाइट पास ही परचेस मत करना और February का जो इलाइट पास है उसको भी अभी जाके जो है परचेस मत करना क्योंकि Assistant Creed का इवेंट जो है March मां आने वाला है अब दोस्तों बात करते हैं Free Fire इंडिया और बंगले दिसमा आने आले नेस्टिफैड वील के बारे में तो Thompson की skin आपको जो है नेस्टिफैड वील के ओपर देखने को मिलेगी देकिन इसकी जो date है वो अभी killer नहीं है तो हो सकता है कि आनले एक अपते के अंदर आपको देखने को मिल जाएगे तो date जैसी confirm हो जाएगी बता दूँगा Thompson का नाम है Fire Sea Demilord Single Damage, Single Accuracy और मैगजीन जो मैगजीन है Sorry, Double Accuracy, Single Damage और मैगजीन जो मैगजीन जो मैगजीन है जो जिसका poster आप स्किन को पर देख रहे है तो यह जो moco story event है इंडिया और बंगलादेस में आपको देखने को मिल जाएगा जहां पर इसी की theme का bundle आने वाला है बाकि जो gun skin है वो आपको फैड होई नहीं देखने को मिलेगी गोल्ड रोएड आप लोग कितने spin में निकाल लोगे कमें बताना इसके लाओ दोस्तों बात करते हैं दूसरे tonight update के बारे में तो सुबह 7.30 बज़े आपको emote party event देखने को मिल जाएगा जहां पर rock, paper, seizure जो हमारा main emote है वो रहने वाले है, इसके लाओ हमारा cheer emote है और भी emote है, तो बहुत साई लोग पूछता है कि कितना diamond लग जाएगा तो grand prize निकालने में तो लगवाई कितना diamond लग जाएगा लेकिन जो other prize है, वो आपके luck के उपड़ डिपेंड है अब दोस्तों बढ़ते हैं अगले update की तरफ सो गाई, जैसी अपना golden state का encounter खतम हो जाएगा उसके nest दिन आपको groja का encounter देखने को मिलेगा जो की nest encounter रहने वाला है फश्टी जो gun skin है, इसका नाम है, thunder electrified जो की top gun skin है, double damage, single armor penetration minus moment speed है, हाँ पे इसके attributes है बात्रेस के look की, तो look काफी अदा ओपी है और अपना स्कॉर्ट बीट्ज का event आ रहा है उसी की theme पे जो groja encounter है, यहाँ पे रहने वाला है तो इसका जो animation है, आपको कैसा लगा, comment हो जरूबता ना इसके अलावा दोस्तों जो दूसरी gun skin आप अपने green color की रहने वाली है इसके भी looks काफी अच्छे है, या फिर इसके जो attributes हो भी ठीक है single light of fire आपको आपको आपे देखने को मिलता है इसके अलावा यहाँ पे double range देखने को मिलती है और तो reload speed हो minus है, बाकि जो look है वो भी काफी अच्छा है क्योंकि इसका जो color combination है यहाँ पे pink color का वो भी काफी यहाँ पे सही लग रहा है इसके लावा दोस्तों बात करें अपनी तीसरी gun skin के बारे में यानि कि जो मारी top 3 में रहती है वो अपनी pink color की रहने वाली है जो की पूरी pink है और इसका भी animation याफिर इसके जो attribute भी ठीक ठाग है तो minus यहाँ पे magazine और single accuracy और double armor penetration इसके attributes रहने वाल है double armor penetration, single accuracy और minus यहाँ पे magazine तो यह अपना यहाँ पे third वाली gun skin है इसके लाव दोस्तों बात के अपने last gun skin के बारे में यानि कि जो incubator की last gun skin रहती है वो भी यहाँ पे काफ़े अच्छी है क्योंकि उसके भी जो यहाँ पे animation है याफिर उसके जो attributes है वो ठीक ठाग है वैसे last के साब से तो आपको पता ही है कि last gun skin रहते है उतनी खास नहीं रहती है तो यहाँ पे आपको single range और double accuracy देखने को मिलती है तो यह अपना चौथा gun skin का attributes है बागे attributes आप जो है अच्छे से वीडियो को पौच करके वीडियो में देख लेना क्योंकि नीचे ही mention है तो आप लोग दोस्तों बताना कि कौन सी gun skin आप निकालने का सोचोगे वैसे तो हर बंदा सोचता है कि मैं टॉप आले ही निकालूँगा बट टॉप आले को निकालने में थोड़े ज्यादा पैसे लगते हैं यह इस इवेंट के ग्रांड प्राइज रहने वाले हैं तो यह काफी पुराने बंदल हैं बहुत सर्वर के उपर मिश्टी सौब में आये हुए थे तो अपने को यहां देखने को मिलने हैं कि आप लोग इन बंदल को निकालोगे या फिर नहीं बागी जो डिसकाउंट इवेंट है उसका पोस्टर आप सिंगों पर देख रहे होंगे अब दोस्तों बात करते हैं नेस्ट रिटर इंक्वेटर के बारे में तो यहां पर लिक्स निकल के आ रही है कि अपने आप भी जो गोल्डन सेट आया उसके बाद आपको जो है किसी गन का इंक्वेटर देखने को मिल सकता है तो पॉस्टिवल कौन कौन से है बता जेता हूँ एक यूएंपी है और एक अपना यहां पर एक अपना एक्समेट है तो काई जो भी कनफर्म नहीं है कि कौन सा आएगा तो जैसी कनफर्म होगा बता दूँगा बांकि जो पॉस्टिवल है मैंने बता दिया है क्योंकि अभी काफी टाइम है पहले ही यह खतम होगा उसके आग रोज आएगा फिर जाके वो आएगा इसके लाओ दोस्तों बंड और आप देख रहे हैं हो सकता है कि कि कंफर्म है मानके चलो क्योंकि गर तो नहीं आएगा यह एक अचारपशने को मिलेंगे जैसे कि सुपर चार्छर वाले देखने को मिले थे अपने को गेमिंग डाइट के उपर तो कौनसा बंडल सबसे अच्छा लग रहा है और कौन सा सबसे बेश्ट है कमेंड़ों जरू बताना जो सबसे लाश्ट वाला है रेड़ वाला ये भी काफी साही लग रहा है बांकि जो टॉप वाले हो भी ठीक है तो यहाँ पे कदर कॉमिस्टल सब का बढ़ी आई है तो आपका फैब्रेट कौन सा है वह आप कमेंड़ों जरू जर स्काइब जिन से जरू बनें